हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the ophthalmic knowledge के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो भाई बहनों, आज आप लोगों को बता दें कि Diploma in Optometry का जो Syllabus है उसके बारे में आज बात करेंगे। तो जी हाँ, जो भी हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो और अपडेट मिले सबसे पहले देखने को। तो चलिए बिना किसी ब्रेक के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा कि देख रहे हैं आप, ये मैंने पीडीएफ डाउनलोड की है स्टेट मेडिकल फैकल्टी की साइट से, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे इसमें दिया गया है जो Diploma in Optometry का Syllabus है, फर्स्ट ईयर का Syllabus यहाँ पे दिया गया है, थ्योरी ये क्लास टाइम दिया गया है। ये डिपेंड करता है कॉलेज वाले किस टाइम आपको पढ़ाते हैं। यहाँ पे आप बात कर लेते हैं, जैसा कि मैंने एक वीडियो और बनाई थी उसमें भी बताया था, जो फर्स्ट ईयर का Syllabus होता है उसमें आपको दो एग्जाम होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है, दूसरा सेकंड पेपर होता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे फर्स्ट पेपर की। तो फर्स्ट पेपर में जो आपके आते हैं उसमें आपका only basic idea of general anatomy and physiology आता है। मतलब जो भी बॉडी के जितने भी सिस्टम होते हैं उन सब का बेसिक जानकारी लेना होता है फर्स्ट ईयर में, वो फर्स्ट पेपर में। इसके बाद बात कर लेते हैं हम सेकंड पेपर की। तो सेकंड पेपर में जो आपका आता है डिटेल में आपको पढ़ना पड़ता है ऑकुलर एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। इसमें भी आपके दो पार्ट होते हैं, ये पार्ट फर्स्ट में आता है और सेकंड पार्ट में आपका है आता है basic physical related to light and physical physiological optics. मतलब इसमें क्या होता है, हमें फिजिक्स पढ़नी होती है जो लाइट से रिलेटेड होती है, और फिजिकल एंड फिजियोलॉजिकल ऑप्टिक्स भी पढ़नी होती है। इसमें दो पार्ट होते हैं, दोनों पार्ट जो है सेकंड पेपर में आता है फर्स्ट ईयर का। प्रैक्टिकल के बारे में दिया गया है, फर्स्ट ईयर का जो प्रैक्टिकल होता है उसमें दिया गया है, इसमें प्रैक्टिकल का टाइम दिया गया एक से चार। ये डिपेंड करता है कॉलेज वाले आपको किस टाइम पढ़ाते हैं। यहाँ पे जो फर्स्ट ईयर का प्रैक्टिकल होता है इसमें लिखा गया है hand hands of training of vision morning, subjective refraction, retinoscopy, dry और wet, lens and prism and tonometry. इसके बाद और यहाँ पे दिया गया है कॉर्नियल स्टेनिंग हो गया तुम्हारा, कॉर्नियल स्टेनिंग, इशारा टेस्टिंग जिससे हम लोग कलर विजन टेस्ट करते हैं, and TBUT tear film breakup test, जिसको जो कि हम लोग प्रैक्टिकल में इस इतना जो है आपका Syllabus प्रैक्टिकल का है जो प्रैक्टिकल में आपको पूछा जाता है और फाइल बनानी होती है। उसके साथ साथ आपको बेसिक पढ़ाया जाता है, बेसिक कंप्यूटर भी आपको पढ़ना होता है, बेसिक इंग्लिश पढ़नी होती है एंड सॉफ्ट स्किल कोर्सेस होते हैं जैसे कि बी एल एस हो गया। दिया गया सेकंड पेपर का, जो सेकंड ईयर का आपका पेपर होता है वो फर्स्ट ईयर का हो गया, सेकंड ईयर का यहाँ पे दिया गया थ्योरी आपकी क्लास टाइम भी दी गई है, डिपेंड करता है कॉलेज वाले के ऊपर। सेकंड ईयर में मैंने बताया है कि इसमें भी आपके दो एग्जाम होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है, एक सेकंड पेपर होता है। बात कर लेते हैं फर्स्ट पेपर की। तो फर्स्ट पेपर में आपका डिटेल में पढ़ना होता है, डिटेल डिजीज ऑफ आई, जो आई की बीमारी होती है वो पढ़ना होता है, एंड दूसरा पढ़ना होता है nursing precaution. Nursing nursing precaution में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना होता, सिर्फ जो बेसिक होता है जैसे कि हो गया, इंजेक्शन कितने प्रकार के होते हैं, आईवी, आईएम, एससी ये क्या होते हैं, ऑक्सीजन थेरेपी क्या होती है, फीवर कैसे लेते हैं, टेम्परेचर कैसे लेते हैं, बॉडी जो बॉडी का पल्स होता है पल्स कैसे लेते हैं, ये नॉर्मली आपको पढ़ना होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं सेकंड पेपर की। तो सेकंड पेपर में जो आपको पढ़ना होता है उसमें आपका मैकेनिकल ऑप्टिक्स आता है, लेंस के यूजेज आते हैं, ठीक है। इसके बाद इंस्ट्रूमेंट आता है, जो भी आई डिपार्टमेंट में इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं वो आता है। कम्युनिटी ऑप्थेल्मोलॉजी आती है, कम्युनिटी ऑप्थेल्मोलॉजी पढ़ना होता है। And drug use in optometry, जो Optometry में ड्रग यूज होती है उसको पढ़ना होता है। यहाँ पे कम्युनिटी ऑप्थेल्मोलॉजी का ज़्यादा नहीं, दो तीन टॉपिक है, मैं पढ़ा दूंगा आगे। इसके बाद बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं सेकेंड ईयर के प्रैक्टिकल की। तो सेकेंड ईयर का प्रैक्टिकल जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ सेकेंड ईयर का प्रैक्टिकल दिया गया है। जैसा कि ये होता है hand of trailing slit lamp by microscopy आपको पढ़ना होता है, गोनियोस्कोपी करना होता है, टोनोमेट्री हो गया, सिरिंजिंग हो गया, पेरीमेट्री हो गया, keratometry, A scan and B scan हो गया। इसके बाद डायरेक्ट ऑप्थेल्मोस्कोप हो गया, इनडायरेक्ट ऑप्थेल्मोस्कोप हो गया, ठीक है। Fundus and F F A, fundus जो है करना होता है। ये इतना जो है आपका जो है सेकेंड ईयर का प्रैक्टिकल का में पढ़ना पड़ता है, इतना ही इन सबसे जो है प्रैक्टिकल में आपको पूछा जाता है। इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पे क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ पे दिया गया है course duration it is two year full time, जो डिप्लोमा होता है फुल टाइम है। इसमें एबिलिटीज़ दी गई, इससे कोई मतलब नहीं है। जो इंटर पास मांगते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ भी ये लोग कर सकते हैं, कोई भी यूपी बोर्ड हो किसी से भी। इसमें जो एज मांगते हैं सत्रह साल से एज होनी चाहिए, इससे कोई मतलब नहीं है। मैं बात करूँ Syllabus की, ठीक है। यहाँ पे ये है शेड्यूल एग्जामिनेशन का, ये इसको बहुत ध्यान से समझना। शेड्यूल एग्जामिनेशन क्या है आपको बता दें, जो फर्स्ट ईयर का होता है, जो फर्स्ट पेपर होता है वो आपका टोटली, देखो जो फर्स्ट ईयर का होता है उसमें आपके दो एग्जाम होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है, दूसरा सेकंड पेपर होता है। ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है और ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है। और तीसरा होता है आपका जो है प्रैक्टिकल, वो भी हंड्रेड मार्क्स, मतलब टोटल तीन सौ मार्क्स का आपका पेपर होता है फर्स्ट ईयर का। अभी समझेंगे कि कैसे कैसे डिवाइड किया गया है। देखो इसमें दिया गया है जो बेसिक जनरल एनाटॉमी फिजियोलॉजी है वो टोटल पचहत्तर नंबर का पेपर होता है, जिसमें कि आपकी पच्चीस नंबर कॉलेज की तरफ से मिलते हैं, तो टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का हो जाता है, ठीक है। इसमें आपको पचास नंबर लाने होते हैं पासिंग मार्क्स के, अगर पचास से कम लाते हैं तो आप फेल हैं। इसके बाद इसका समय होता है तीन घंटे का, तीन घंटे का आपका समय होता है। ये आपका हंड्रेड मार्क्स का हो गया। इसके बाद बात कर लेते हैं सेकंड पेपर की। सेकंड पेपर जो होता है डिटेल ऑफ ऑकुलर एनाटॉमी, जो भी मैंने बताया था, और फिजिकल एंड फिजियोलॉजिकल ऑप्टिक्स भी आती है, बी एल एस आता है इसमें, जो बेसिक लाइफ सपोर्ट है, सी पी आर जिसमें करते हैं। इसमें भी ये भी टोटल आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है, जिसमें कि पच्चीस नंबर जो आपको कॉलेज की तरफ से मिलता है, तो टोटल आपका हंड्रेड हो जाता है, जिसमें कि पचास नंबर लाने होते हैं और तीन घंटे का समय होता है। तो ये आपका हो गया सेकंड पेपर। इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पे ओरल एंड प्रैक्टिकल की। ये भी आपका पचहत्तर नंबर का जो है प्रैक्टिकल होता है ओरल, पच्चीस नंबर आपको कॉलेज कॉलेज वाले प्रैक्टिकल करवाते हैं, पच्चीस नंबर का आपका वाइवा लेने कोई अदर कॉलेज से टीचर आता है। टोटल आपका सौ नंबर का हो जाता है, पचास नंबर आपको प्रैक्टिकल के पचास नंबर आपको लाना होता है एंड तीन घंटे का ये भी आपका प्रैक्टिकल होता है। इसके बाद बात करते हैं सेकेंड ईयर की। तो सेकेंड ईयर में क्या होता है, सेकेंड ईयर में आपका जो फर्स्ट पेपर होता है उसमें आपका पढ़ना पड़ता है disease of eye, nursing precaution. ये टोटल आपका पचहत्तर नंबर का होता है, इसमें पच्चीस नंबर कॉलेज की तरफ से मिलते हैं, टोटल सौ हो जाता है और पचास नंबर का जो है आपको पासिंग मार्क्स होता है, तीन घंटे का समय होता है। सेम है first year second year same ही है। इसके बाद सेकंड पेपर की बात करें, ये भी आपका पचहत्तर नंबर का होता है, पच्चीस नंबर कॉलेज की तरफ से मिलते हैं, सौ नंबर का टोटल हो जाता है, इसमें आपको पचास नंबर लाने होते हैं, तीन घंटे का समय होता है। सेकंड पेपर में आपके दो एग्जाम होते हैं, एक फर्स्ट पेपर तो आपका ये हो गया, सेकंड पेपर ये हो गया, ये आपके सौ नंबर का होता है, ये भी आपका सौ नंबर का होता है, ये आपका टोटल दो सौ नंबर का हो गया था। इसके बाद सौ नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है, जिसमें कि पचहत्तर नंबर का आपका वाइवा कोई अदर कॉलेज का लेने आता है, पच्चीस नंबर आप जिस कॉलेज से पढ़ रहे हैं वहाँ से मिलता है, टोटल आपका हंड्रेड हो हो जाता है और पचास नंबर आपको लाना होता है, ये भी आपका तीन घंटे का समय होता है। तो ये भी आपका सौ नंबर का हो गया, टोटल आपका तीन सौ नंबर का हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर जो है तीन तीन सौ नंबर का हो जाता है, टोटल छः सौ नंबर का आपका पूरा डिप्लोमा होता है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है लिस्ट ऑफ हॉलीडे से कोई मतलब नहीं है, ये तो हर एक कॉलेज वाले देते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो भी लेक्चर आपका लिया गया इसमें समय दिया गया कितने घंटे का जो है लेक्चर होना चाहिए, लेकिन ये डिपेंड करता है आपके कॉलेज वाले कितने घंटे में पढ़ाते हैं, एक घंटे पढ़ाते हैं, दो घंटे पढ़ाते हैं, लेकिन ये जो है डेढ़ सौ घंटे इसलिए दिया गया कि पूरे डिप्लोमा में आपको डेढ़ सौ घंटे आपको बेसिक जनरल नॉलेज पढ़ाई जाएगी। ये डिपेंड करता है कॉलेज वालों से, कोई मतलब नहीं है। इसमें आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे, आपको बेसिक बेसिक इंग्लिश पढ़नी होती है, कंप्यूटर स्किल होता है, सॉफ्ट स्किल जैसे काफ़ी सारे कोर्सेज आपको करवाए जाते हैं उसी डिप्लोमा के अंतर्गत, तो इससे कोई मतलब नहीं है। ये उसके बाद सेकेंड ईयर में भी आपको समय दिया गया है, लेकिन ये डिपेंड करता है कॉलेज वाले आपको किस तरह से पढ़ा रहे हैं। कम्युनिटी ऑप्थेल्मोलॉजी भी पढ़नी पड़ती है, ड्रग यूज Optometry सब आपको पढ़ना पड़ता है। इसके बाद ये आपके टॉपिक्स हैं, टॉपिक इसमें घंटा दिया गया है, इतने घंटे का ये टॉपिक होना चाहिए, लेकिन कॉलेज वाले क्या टाइम पढ़ा रहे हैं आपको, ये सारे आपको टॉपिक हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर कोई दिक्कत हो आप वीडियो को पुश करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग उसके डाउनलोड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये सारे आपके Syllabus हैं जो मैंने अभी बताया है, सब आपको पढ़ना पड़ता है। ये सब आपके बेसिक स्टेप हैं, ये सब आपका समय दिया गया कौन कौन कितने घंटे का होता है। ये आपके ऑकुलर एनाटॉमी का हो जाता है, क्या क्या पढ़ना होता है, orbit, eyeball, nerve, blood, blood supply of cornea, sclera, uveal tract, crystalline lens, ये सब आपको पढ़ना होता है। इसमें भी आपके टॉपिक दिए गए हैं, टोटल घंटे दिए गए हैं, कितने घंटे का होता है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं जो प्रैक्टिकल होता है फर्स्ट ईयर का, जो अब मैंने अभी बता दिया था, टोटल वही दिया गया है, इसमें भी प्रैक्टिकल है। ये सेकेंड, ये आपके कॉमन, ये भी आपके लेक्चर दिए गए हैं टोटल। इसे कोई ये भी आपको डाउनलोड कर लेना तो सब आपको समझ में आ जाएगा। आपको जो मेन मेन चीज़ है वो मैंने पढ़ा दी है, बता दिया है। इसके बाद बात कर लेते हैं Exampattern की। जैसा कि आप देख रहे हैं स्टेट मेडिकल फैकल्टी का एग्जाम पेपर है, जो आपका फर्स्ट टोटल इसमें पाँच क्वेश्चन आते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है वो आप, आपका ऑब्जेक्टिव होता है। इसमें भी पांच पार्ट आते हैं जो कि एक एक नंबर के हर एक पार्ट होता है, जो टोटल आपका पाँच नंबर का पेपर होता है। इसके बाद जो सेकंड आपका होता है, सेकंड वाला क्वेश्चन, वो भी आपका पाँच, उसमें भी क्वेश्चन आते हैं जो कि एक एक नंबर के होते हैं, टोटल पाँच नंबर का होता है। ये आपका ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन होते हैं जो पाँच नंबर होते हैं। इसके बाद बात करें थर्ड क्वेश्चन के, थर्ड क्वेश्चन में भी आपके पाँच पार्ट होते हैं जो कि एक एक नंबर के होते हैं, जो पाँच नंबर का भी टोटल ये भी होता है। इसमें फिल इन द ब्लैंक्स पूछा जाता है। तो ये टोटल आपका पंद्रह नंबर का हो गया। इसके बाद जो आपका चौथा वाला क्वेश्चन होता है, ये शॉर्ट आंसर होते हैं। इसमें टोटल पाँच क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें कि आपको चार करने होते हैं, जो आपका बीस नंबर का क्वेश्चन होता है, पर क्वेश्चन पाँच नंबर का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं जो आपका लास्ट क्वेश्चन होता है पाँचवा, ये आपका लॉन्ग आंसर होता है। इसमें भी आपके छः क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें कि आपके चार क्वेश्चन को करना होता है। टोटल आपका चालीस नंबर का क्वेश्चन होता है, ये प्रत्येक क्वेश्चन दस नंबर का होता है। तो इस तरह से मिला के आपको टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स का जो है पेपर आपका होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं सेकंड पेपर की। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये आपका सेकंड पेपर है, फर्स्ट ईयर का है और सेकंड पेपर है। सेम वही उसी तरीके से इसमें भी आते हैं। इसमें भी पाँच क्वेश्चन होते हैं। एक एक जो पहला क्वेश्चन होता है वो आपका ऑब्जेक्टिव होता है, ये भी आपके पांच क्वेश्चन होते हैं जो एक नंबर के होते हैं, टोटल पाँच नंबर का होता है। सेकंड क्वेश्चन जो होता है वो आपका ट्रू फॉल्स होता है, इसमें भी पांच क्वेश्चन आते हैं, एक एक नंबर के ये भी आपके क्वेश्चन होते हैं। इसके बाद जो आपके थर्ड क्वेश्चन होते हैं, ये ये एकदम फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, इसमें भी पाँच क्वेश्चन आते हैं, वो एक एक नंबर के ये क्वेश्चन होता है, टोटल पाँच नंबर के होते हैं। इसके बाद जो आपके चौथा क्वेश्चन है वो वो आपका शॉर्ट आंसर होता है। आपका टोटल छः क्वेश्चन आते हैं और पर क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का होता है, टोटल बीस नंबर का होता है। इसमें आपको चार क्वेश्चन करने होते हैं। इसके बाद ऐसे ही आपका जो पांचवा क्वेश्चन होता है इसमें आपके छः क्वेश्चन दिए होते हैं, जिसमें कि आपको चार करने होते हैं, या लॉन्ग आंसर होते हैं। ये दस नंबर का एक एक क्वेश्चन आता है, टोटल आपका चालीस नंबर का पेपर होता है। इस तरह से इसको मिलाकर टोटल सेवेंटी फाइव मार्क का पेपर हो जाता है। तो सेवेंटी फाइव ये हो गया, सेवेंटी फाइव जो जो फर्स्ट पेपर होता है वो भी सेवेंटी फाइव हो गया। इसके बाद क्या होता है, पच्चीस नंबर आपका कॉलेज से मिलते हैं दोनों पेपर में, तो ये आपका हंड्रेड मार्क्स का हो जाता है, हंड्रेड मार्क्स का ये हो जाता है और हंड्रेड नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है। ये आपका फर्स्ट ईयर का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं सेकेंड ईयर की। सेकेंड ईयर में भी सेम प्रोसेस होता है। ये आपका सेकेंड ईयर का पेपर है, ये फर्स्ट पेपर है, सेकेंड ईयर का है। ये भी आपका पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन होता है। ये पहला जो क्वेश्चन होता है इसमें जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ये पाँच क्वेश्चन आते हैं। एंड सेकेंड क्वेश्चन भी आपका अब पाँच क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपका ट्रू फॉल्स पूछा जाता है। इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन होता है इसमें फिल इन द ब्लैंक्स पूछे जाते हैं, ये भी एक एक नंबर के क्वेश्चन होते हैं, ये भी पाँच नंबर का टोटल होता है। ये टोटल आपके पंद्रह हो गए। इसके बाद जो आपका चौथा क्वेश्चन होता है इसमें शॉर्ट आंसर होते हैं, जिसमें कि आपको छः क्वेश्चन आते हैं, चार करने होते हैं।
इसके बाद जो आपका पाँचवा क्वेश्चन है, इसमें आपके लॉन्ग आंसर होते हैं, इसमें छः क्वेश्चन दिए होते हैं, आपको चार करने होते हैं। टोटल आपका चालीस नंबर का ये हो गया। वो ये आपका पर क्वेश्चन पाँच नंबर होता है, टोटल बीस नंबर का होगा। तो इसलिए इस तरह से इसको मिलाकर टोटल सेवेंटी फाइव नंबर का ये टोटल आता है। इसके बाद बात करें सेकंड पेपर लेते हैं। सेकंड पेपर की, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसे भी टोटल सेवेंटी फाइव नंबर का होता है। इसमें भी जो पहला क्वेश्चन आता है ये ऑब्जेक्टिव होते हैं, पाँच क्वेश्चन आते हैं, पर क्वेश्चन एक नंबर का होता है, टोटल पाँच नंबर का होता है। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन होता है वो भी आपका ट्रू फॉल्स होता है, इसमें आपके पाँच आते हैं, जिसमें कि पाँच नंबर का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं थर्ड क्वेश्चन के। थर्ड क्वेश्चन भी आपका फिल इन द ब्लैंक्स होता है, ये भी पाँच आते हैं, ये भी पाँच नंबर का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं फोर्थ क्वेश्चन की, चार नंबर आता है, ये आपका शॉर्ट आंसर होता है। इसमें छः क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपको चार करने होते हैं, पर क्वेश्चन पाँच नंबर का होता है, टोटल बीस नंबर का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं पाँचवें क्वेश्चन की, तो पाँचवा क्वेश्चन आपका जो है लॉन्ग आंसर होता है, इसमें आपके छः क्वेश्चन आते हैं, आपको चार करने होते हैं, पर क्वेश्चन दस नंबर का होता है, टोटल आपका चालीस नंबर का होता है। इस तरह से आपको टोटल ये सेवेंटी फाइव नंबर का हो जाता है। इसके बाद जैसा कि सेकेंड सेवेंटी फाइव नंबर का ये हो गया, जो फर्स्ट पेपर होता है वो भी सेवेंटी फाइव नंबर का हो गया, और पच्चीस नंबर आपको कॉलेज से मिलते हैं, पच्चीस नंबर इसमें भी कॉलेज से मिलते हैं। टोटल आपका ये हंड्रेड हो गया, ये भी आपका वो हंड्रेड नंबर का आपका प्रैक्टिकल हो जाता है, तो टोटल आपको तीन सौ नंबर का हो जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।